Hello everyone, Central University of Rajasthan में टीचिंग पोजीशन के लिए vacancy आई है, Professor, Associate Professor और Assistant Professor के लिए। इसके रिगार्डिंग जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट है या ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपको इनकी वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। Professor, Associate Professor और Assistant Professor के लिए फॉर्म आए हुए हैं यहाँ पर। इसके अलावा जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो 1500 है। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 11 अप्रैल रात को 12 बजे तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। वहीं पर ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट लेकर के और जो भी इसेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो हार्ड कॉपी पहुंचने की जो लास्ट डेट है वो 18 अप्रैल शाम को 5 बजे तक है। हार्ड कॉपी रजिस्ट्रार ऑफिस में इस एड्रेस पर सेंड करनी है। इन्होंने पहले भी Professor और Associate Professor की जो vacancy रिलीज़ करी थी 23 मार्च 2020 में और 20 जुलाई 2020 के अंदर, तो उस टाइम पर जिन लोगों ने भी Professor और Associate Professor का फॉर्म फिल किया था उन्हें भी इस बार फॉर्म फिल करना है, बट उन्हें कोई फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो school of life science, life science के अंदर जो है वो बायोकेमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट के लिए vacancy आई है, Professor, Associate Professor और Assistant Professor के लिए। Professor पोस्ट के लिए जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो है पीएचडी डिग्री। पीएचडी डिग्री के अलावा कम से कम 10 रिसर्च पब्लिकेशन होने चाहिए पीयर रिव्यूड या फिर यूजीसी लिस्टेड जर्नल के अंदर। जो इसका डिटेल है वो टेबल 2 में दिया हुआ है यहाँ पर। इसके अलावा कम से कम 10 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए University में, कॉलेज में एज अ Assistant Professor या फिर Associate Professor या Professor. ये और उसके या अगर ये टीचिंग का नहीं है तो कम से कम रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए University या फिर नेशनल लेवल जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, रिसर्च लैब है उसके अंदर। इसके अलावा अगर ये वाली जो है क्वालिफिकेशन वो नहीं है तो कम पीएचडी डिग्री होने के साथ साथ जो कि रिलेवेंट सब्जेक्ट में या एलाइड या फिर अप्लाइड डिसिप्लिन में हो सकती है, उसके अलावा कम से कम 10 साल का एक्सपीरियंस तो मैंडेटरी है Professor की पोस्ट में अप्लाई करने के लिए। Associate Professor के लिए जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वहाँ पर पीएचडी डिग्री होनी चाहिए कंसर्न या एलाइड या फिर रिलेवेंट डिसिप्लिन के अंदर, मतलब इन सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग, जैसे आप बायोकेमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी के लिए अप्लाई कर रहे हो उस टाइम पर। इसके अलावा मास्टर में कम से कम 55 मार्क्स आपके होने चाहिए या फिर 50 मार्क्स, 50% मार्क्स आपके आने चाहिए।
इसके अलावा कम से कम आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग या फिर रिसर्च में, रिसर्च या एकेडमिक के अंदर, जो कि आपकी जो पोजीशन है वो Assistant Professor के इक्विवेलेंट होना चाहिए कॉलेज के अंदर। अगर ये एक्सपीरियंस वाली eligibility आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कम से कम आपके जो सेवन पब्लिकेशंस वो होने चाहिए पीयर रिव्यूड या फिर यूजी लिस्टेड जर्नल के अंदर। तो आपका जो टोटल रिसर्च स्कोर है वो 75 चाहिए यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अकॉर्डिंग। या तो आपके पास एक्सपीरियंस हो आठ साल का या फिर आपके पास पब्लिकेशंस हो जिसमें आपका स्कोर 75 तक आए। Assistant Professor के लिए जो मिनिमम eligibility criteria है वो ये है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए बायोटेक्नोलॉजी में किसी भी इंडियन यूनिवर्सिटी से, या फिर कोई इसके बराबर की डिग्री हो जो फॉरेन यूनिवर्सिटी से, अगर कोई फॉरेन से अप्लाई कर रहा है। इसके अलावा at least fifty percent marks master degree में होने चाहिए आपके, यानी एमएससी ड्यूरेशन में होनी चाहिए। इसके अलावा नेट क्वालिफाइड होना चाहिए, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि जो csir का एग्ज़ाम होता है वो क्वालिफाइड होना ज़रूरी है। या फिर आपके पास पीएचडी डिग्री होनी चाहिए। यूजीसी का जो ये रूल आया हुआ था जिसमें कुछ क्राइटेरिया उन्होंने रखा था पीएचडी के लिए, अगर वो है तो फिर आप नेट वाली जो पोजीशन है उससे एग्जेम्प्टेड हो, यानी कि नेट हो, हो आपके पास, ये कंपलसरी नहीं है। जो फीस है वो फिफ्टीन हंड्रेड है, वहीं पर अदर्स के लिए जो फीस है वो निल है। तो जो eligible कैंडिडेट्स है वो इस फॉर्म को, जो इनका प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट है वो आप भर सकते हो। केवल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को प्रेजेंटेशन के साथ साथ जो इंटरव्यू की प्रोसेस है उसके लिए बुलाया जाएगा। इसके लिए एक रिजर्व कमेटी बनाई गई है और जो भी उनका डिसीजंस होगा उसके अकॉर्डिंग ही कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। उसके बाद एक प्रेजेंटेशन और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बाद उसका प्रिंट आउट लेकर के उसकी जो हार्ड कॉपी है वहाँ पर सब कुछ अपनी डिटेल सेल्फ अटेस्ट करके और उसको रजिस्ट्रार ऑफिस में सेंड कर दीजिएगा। एनवलप के ऊपर जो है वो एप्लीकेशन किस पोस्ट के लिए कर रहे हो और कौन सा डिपार्टमेंट है वो मेंशन करना कंपलसरी है। जिन लोगों की भी eligibility criteria इस एडवर्टाइजमेंट के अकॉर्डिंग मैच कर रही है वो लोग फॉर्म ज़रूर फिल करिएगा। अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम आती हैं आजकल, तो ऑल द बेस्ट गाइज। तो ये फॉर्म आप लोग ज़रूर फिल करिएगा। Thank You.